संसाधनों की कमी से जूजने के बावजूद सीता पुर्जिले के फायरदश्टे के होसले में कोई कमी नहीं है हर समय मुस्तैद कहीं आग लगने की सूचना मिलते ही दौड लगाने के लिए तैयार फायरदश्टा आम अवाम को आग से बचाने या यू कहें आग लगने के नुकसान को कम से कम करने के लिए कभी कभी तो खुद की जान भी मुश्किल में डालता नजर आता है कहते हैं किसी भी जंग में संसाधन यानि जंग लड़ने के हतियारों का बेहग महत्व होता है जिसके पास जितने हदे किया जितने अच्छे हतियार होते हैं वो निशित ही दूसरे पर भारी पढ़ जाता है इस द्रश्टी कोर से अगर सीतापुर में तैनात फायर दश्टे की बात करे तो यहां पर तकरीबन आधे पद खाली पड़े हैं तकरीबन 5743 वर किलो मीटर में फैले 52 लाग की आबादी वाले सीतापुर जिले में फायर दश्टे के वाहन भी जरूरत के मताबिक काफी कम हैं आग लगने के सबसे ज़्यादा घटनाएं एक मार्च से 30 जून के बीच होती हैं जाहिर है यह फायर सीजन नजजदीक हैं सुभाश सिंग से बात की आप भी सुनिए उन्होंने क्या कहा सबसे पहले बात मैन पावर की करते हैं जो जिले में अगनी शमन अधिकारी के छे पद सुकरत होने के सापेक्ष पाँच पद रिक्त हैं अगनी शमन दुती अधिकारी के साथ सुकरत पदों के सापेक्ष महज एक पद पर तैनाती हैं फायर सर्विस चालक के सुकरत 15 पदों में से 5 पद खाली हैं सबसे बड़ी कमी तो उन फायर मैन की है जिनकी आग बुझाने में अग्रडी भूमिका होती है इनके 111 सुकरत पदों के सापेक्ष 50 पद खाली बड़े हैं इसी तरह से कुक कहार सफाय कर्मी भी सुकरत पदों के सापेक्ष ना के बराबर हैं वाहनों पर आए तो जिला मुख्याले पर दो बड़ी गाड़ी और एक पंप योनिट उबलद है इसके अतरिक्ट लहरपुर, बिस्वा, महमुदाबार, सिधौली, मिश्रिक, महोली में एक एक पाइप टेंडर और एक एक पंप योनिट की तैनाती है आई इंडिया के लिए सीतापुर से विरेंद्र मिश्रा की रिपोर्ट खबर आपकी नजर हमारी देखते रहे आई इंडिया